वीडियो को देखने से पहले लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड bell icon पर क्लिक करें।
डिफरेंस ऑफ सेट्स, सेटों का कैसे डिफरेंस लगाना, ठीक है। अब ए एक सेट है, बी एक सेट है, तो क्या होगा डिफरेंस, ए माइनस बी बनेगा या बी माइनस ए होगा। अब देखिए आप कभी भी आप जो आपकी रेगुलर मैथमेटिक्स है उसमें भी आप जब डिफरेंस करते हैं ए माइनस बी का, तो मैंने जब एक वीडियो देखा होगा मेरा इंटीजर्स का, उसमें हमने बताया कि साइन किसका आता है, भाई पॉजिटिव आएगा। क्यों आएगा? क्योंकि ए का साइन बड़ा है या ए वैल्यू बड़ी है, ठीक है। इस टाइप के मैंने कॉन्सेप्ट बताए थे, ठीक है। ए माइनस बी कर रहा हूं, इसका मतलब क्या हो रहा है, ए माइनस बी मतलब ए बड़ा है, ए के ही एलिमेंट शो होंगे, बी के एलिमेंट वहां शो नहीं होंगे। उसी तरह बी माइनस ए होंगे तो ऐसा सेट जिसमें केवल बी के एलिमेंट शो हो, ए के नहीं हो। अब देखिए कैसे, Let A and B two sets, the difference of A and B written A minus B, और B और A का डिफरेंस क्या कहलाएगा, B minus A, ठीक है। अब A minus B के अंदर क्या होगा, the set of all those element, the set of all those element, ये ध्यान से पढ़िएगा, of A which do not belong to B, A के वही एलिमेंट लेंगे जो B के अंदर नहीं होने, जो B के अंदर नहीं हो A के अंदर। जैसे कैसे देखिए, A minus B, अब x, x belongs to A, केवल A को बिलोंग करेगा, जबकि x not belongs to B, B को बिलोंग नहीं करेगा। जैसे कैसे, एक एग्जांपल देखिए, B minus A में उल्टा हो जाएगा, x किसको बिलोंग करेगा, B को बिलोंग करेगा, जबकि not belongs to A करेगा। जैसे A का एक सेट लिया 2 3 4 5 और फिर B ले लिया 3 5 7। अब देखिए A minus B क्या होगा, अब पहले आप देखिए B में क्या क्या एलिमेंट है, 3 है, ये 3 कट जाएगा, 5 है, ये 5 कट जाएगा, ठीक है। अब B से हमें कोई लेना देना नहीं है, अब सिर्फ A से लेना देना है। क्यों किया लेना देना है, क्योंकि हम A minus कर रहे हैं, A minus B कर रहे हैं, ठीक है। तो इसका मतलब अब पीछे कौन बच गया A में, 2 और 4 बच गया, 2 और 4 बच गया। इसलिए तो कहा all those element of A, A के ही हमें एलिमेंट लेने हैं जो B के अंदर ऑलरेडी है या B को बिलोंग कर रहा है, वो हमें नहीं लेना है। तो क्या आंसर आ जाएगा, टू कॉमा फोर। ये चीज क्लियर हो गई। उसी तरह अगर उल्टा करें हम, जैसे कि उल्टा इस चीज को देखेंगे हम, तो हमने यहां देखा कि भाई अब हम b minus ए कर रहे हैं, ठीक है, क्या कर रहे हैं, b minus ए कर रहे हैं। अब b minus ए में हम सबसे पहले क्या देखेंगे कि 3 5 7 9, 3 5 7 9। अब 3 कट गया, ये 3 कट गया, 5 फिर कट गया, 5 कट गया, b minus ए कर रहे हैं हम, ठीक है। अब क्या बच रहा है b में, 7 9 कर रहे हैं, सेवन कॉमा नाइन बच रहा है। क्यों क्यों देख रहे हैं हम b, क्योंकि हम b minus ए कर रहे हैं। तो आंसर क्या आएगा, b minus ए। इसका मतलब पहले जो कॉमन है वो तो कट कर दो, और फिर जो चीज माइनस कर रहा हूं, मतलब जैसे b minus ए, आगे क्या है b है, तो हम केवल b में जो बची हुई वैल्यू होगी वो हमारा b minus ए हो जाएगा। क्लियर हो गया। अब इसका ग्राफिकल देखिए आप ध्यान से, ये चीज देखिए, अब जो येलो आपको पार्ट दिख रहा है, देखिए ए जो ए जो है वो पूरा ब्लैक कलर का सर्कल है, ब्लैक कलर की बाउंड्री वाला सर्कल आपको दिख रहा है स्टूडेंट्स, ठीक है। ये आपका क्या है, ए है, ये पूरा क्या है आपका, ए है। और जो रेड कलर का वो दिख रहा है वो आपको क्या दिख रहा है, बी दिख रहा है। ये चीज क्लियर हुई कि नहीं हुई, ठीक है। अब हमने जो कॉमन था उसको तो छोड़ दिया, कॉमन वाला पार्ट कौन सा है, ये वाला पार्ट है, इसको तो हमने क्या कर दिया, छोड़ दिया, हमने तो लिया ही नहीं। जो येलो पार्ट दिख रहा है ये वाला, ये आपका क्या कहलाएगा, ए माइनस बी कहलाएगा। यानी ए के अंदर ये जो ए है ये इसके अंदर वो पार्ट बचा हुआ जो बी को बिलोंग नहीं कर रहा है। अब देखिए अपन एक नई डेफिनेशन यहां से सीखेंगे। अगर हमें पूरा ए निकालना है, जो मैंने रेड कलर से आपकी जो इसको ग्राफ से कर दिया है, ये जैसे देखिए ये मैंने ड्रॉ कर दिया है, ये ए इंटरसेक्शन ऑफ बी कहलाता है। क्या कहलाता है, ए इंटरसेक्शन ऑफ बी। अगर कंप्लीट ए चाहिए तो मैं क्या करूंगा, ए माइनस बी फिर प्लस में ए इंटरसेक्शन ऑफ बी, तो वो ए आ जाएगा हमारे। क्लियर हो गया, ठीक है। अब हम बी माइनस ए का ग्राफ देखेंगे तो बी माइनस ए का ग्राफ आ गया। देखिए बी माइनस ए इधर आ गया, रेड कलर की बाउंड्री पूरी जो दिखा रही है वो तो दिखा रही है किसको, बी को दिखा रही है। किसको दिखा रही है, बी को। और ये अकेला जो बचा है वो ए हो जाएगा। क्लियर हो गया, अच्छे से देख लेगा, ठीक है। आगे चलते हैं, complements of a sets, sets को कॉम्प्लीमेंट देना, ठीक है। यानी सेट ने अच्छे कपड़े पहन रखे हैं तो उसको कॉम्प्लीमेंट दो, या इसका मीनिंग ये नहीं है, ठीक है ना। <laughs> इसका मीनिंग यह है कि जो सेट ए है उसका एंटी, एंटी मतलब उसका दुश्मन कौन है, यानी जो जो सेट में ए चीजें, मान लो घसीटे राम करके दो मिठाई की दुकान है, तो उसी तरह ए और ए डैश है, ए डैश से शो करते हैं, यानी शक्तिमान का अपोजिट कौन है, दमराज किलविश, तो बस उसी तरह से समझना आपने को। तो ए एक सेट हो गया और ए डैश उसका जस्ट अपोजिट, वो चीजें जो ए में अवेलेबल है पर ए डैश में नहीं है। क्लियर हो गया। जैसे देखिए, let U be the universal set and let A be a such a set जहां ए सबसेट है यू का, then complement of A with respect to U, U के रेस्पेक्ट में ए का कॉम्प्लीमेंट क्या होगा, यू माइनस ए। एक जनरल डेफिनेशन में आप ए का कॉम्प्लीमेंट निकाल रहे हो तो आप यूनिवर्सल के रेस्पेक्ट में निकालोगे और उस यू में से अगर ए माइनस कर दोगे, ए के जो एलिमेंट है वो माइनस कर दोगे, जो बचे हुए एलिमेंट होंगे वो आपके ए डैश कहलाएंगे। तो ऑब्वियसली बात है कि ए डैश में वही मटेरियल होगा, वही एलिमेंट होंगे जो ए में अवेलेबल है, लेकिन ए डैश में नहीं होने चाहिए। क्लियर हो गया। चले ए डैश को कैसे बिलोंग करेंगे, X belongs to U because A dash तो बिलोंग करेंगे यूनिवर्सल को, लेकिन वो यहां पर जो सेट दे रखा है, सॉरी यहां बी गलत है, यहाँ ए आना चाहिए, वो ए को बिलोंग नहीं करेगा। ठीक है, क्लियर हो गया, यानी ये नॉट बिलोंग्स टू आएगा ये। ठीक है, आगे देखिए, a set of a natural number है, अगर यू यूनिवर्सल सेट है एक नेचुरल नंबर का, ठीक है, और अगर ए सेट है टू फोर सिक्स एट, यानी इवन नंबर का सेट है, ए क्या है, इवन नंबर, तो ए डैश जो होगा वो ऑब्वियसली बात है ऑड नंबर का सेट हो जाएगा। तभी तो इन दोनों को मिलाकर इन दोनों को मिलाकर क्या बन जाएंगे, नेचुरल नंबर बन जाएंगे। क्लियर हो गया। अब इसका venn diagram देख लीजिएगा आप, ये आया ऐसे, देखिए जो, जो व्हाइट व्हाइट दिख रहा है ये वाला आपको, ये क्या है, ए है, ठीक है। इसके अंदर जो एलिमेंट है वो ए डैश के अंदर तो होना ही नहीं चाहिए, तो देखिए ए डैश तो बिल्कुल बाहर ही है, ठीक है, और वो यूनिवर्सल को तो बिलोंग करेगा क्योंकि वो यूनिवर्सल से तो बना है। यानी अगर जनरली भी कॉम्प्लीमेंट की डेफिनेशन अगर फॉर्मूला निकालना हो तो आप यूनिवर्सल में से उसके एलिमेंट माइनस कर देना, ये माइनस कर देना। क्लियर हो गया दोस्तों, ठीक है। बहुत सिंपल से टॉपिक्स थे जो मैंने आपके साथ डिस्कस किए। डिस्कस करना इसलिए जरूरी है क्योंकि आगे जब हम प्रैक्टिस करेंगे तो ये सारे फॉर्मूले, सारी चीजें यहाँ पे यूज आएगी। Thank you, thank you very much. आप जितना भी अभी लाइक कर रहे हैं, शेयर कर रहे हैं, इसके लिए भी बहुत thank you. आप ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को देखिए because ये हेल्पफुल है कॉम्पिटिशन पर्पज़ के लिए, कॉम्पिटिशन पर्पज़ के लिए भी, और आपकी जो जनरली एकेडमिक पर्पज़ है उसके लिए भी। We are also available on Insta, और हम आप वहाँ से भी, ए, इनके जो अपडेट्स है वो पा सकते हैं। Please all the student you are requested, आपके लिए यही कहूंगा, बेल आइकन जो यहाँ ब्लिंक हो रहा है इसको दबाना, प्रेस करना ना भूलें, because bell icon जब आप प्रेस करोगे, मंदिर की घंटी बजी तो विद्या दानम, विद्या का दान होगा। धन्यवाद।